हेलो एरिवन मेरा नाम है उतकर्ष आज मैं आपके साथ शेर करने जा रहा हूँ एक और सैलरी स्लिप और ये सैलरी स्लिप यूको बैंक की है ये मेरे फ्रेंड ने मुझे दिया है उनकी जो डेट ऑफ जॉइनिंग है वो 2022 की है तो उनको काम करते वक्त लगबग दूसरा साल क बैसिक पे आपका जो की 52,400 है अभी जो 12th बाइपर्टाइट सेटल्मेंट के बाद ये बैसिक पे 48,000 हो गया है बट इनको काम करते हुए लगबग देड़ साल हो गया है तो ये स्टेज 3 ऑफ स्केल 1 पे है तो 12th बाइपर्टाइट सेटल्मेंट में स्टेज 3 का जो बैसि बैंक वाइज और सिटी वाइज डिपेंड करेगा ये सिटी वाइज होता है अलग-अलग उसके अलावा फिर स्पेशल अलाविंस अगेन ये लगबग 26% है 52,480 का और उसके साथ उसका डिये डिडेक्शन में हम देखेंगे तो यहां पर आप देख सकते कि 15,000 का जो डिड स्थम्सीन अलग-ठाइज ये सम्टनिया ये है इनकम टेशन फिर साइबlaughs eth so अलग अलग ये अलग होते हैं तो जो सबसे में डों डिडेक्शन है वह in perché के अलावा ये में कृख सेर्आ में आने के बाद income tax एक साथ deduction के कारण इतना जादा deduction है और total जो gross salary वो है 84,000 रुपीस जो deductions हैं वो है 21,000 तो obviously आपे income tax जादा लगा है लेकिन regularly जब income tax deduct होगा तो वो बहुत ही कम होगा जिसवज़े से इनकी net salary जो 63,000 रुपीस हा रही है for the month of March वो regularly around 70 to 75,000 रुपीस आएगी net payment इसके अरावा आप यहां पर एक और चीज़ देख सकते हैं यह जो bank contribution to NPS है तो जैसे आपको पता है कि bank भी contribute करता है आपके NPS account में तो total जो आपका contribution है वो double से थोड़ा जादा बढ़ जाता है तो यह था वीडियो जिसमें युको बैंक स्केल वन स्टेज थ्री का जो अफिसर होगा उसकी जो salary होगी वो लगबग इतनी gross pay पे आई यह 85,000 के असपास और जो उसका net pay होगा वो लगबग 75,000 के असपास आएगा तो यह तो यह जस्ट एक वीडियो था था थोड़ा आपको एक exposure देने के लिए जो भी जॉइन कर रहे हैं जिनके भी exams आने वाले हैं all the best इस वीडियो में ताई थैंक्स